हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है round off each of the following number to the nearest ten. हमें इसको किसमें करना है? नियरेस्ट टेन। भाई एट्टी थ्री है हमारे पास। अब नियरेस्ट टेन का मतलब एट्टी थ्री हमारा क्या आता है? एट्टी और नाइन्टी के बीच है, यही हमारे नियरेस्ट टेन है, टेन का डिफरेंस होगा। अब भाई हमें देखना कि एट्टी हमारा, एट्टी थ्री हमारा कहाँ है, एट्टी के नियरेस्ट है या एट्टी के। भाई अगर मैं इसका मिड पॉइंट देखूँ बिल्कुल, तो क्या आ जाएगा हमारा? एट्टी फाइव आ जाएगा। आपको देखना बेटा कि अगर एट्टी से लेके एट्टी फोर तक कोई नंबर हो, मीन्स कहने का मतलब है कि वन से लेके फोर तक हो, मतलब मिड पॉइंट तक ना पहुँचे, तो ये हमारा नियरेस्ट हो जाता है एट्टी। जैसे एट्टी थ्री है ना, तो एट्टी फोर तक हमें अगर होता, ये तो एट्टी थ्री, अगर एट्टी फोर भी होता तो नियरेस्ट हो जाता एट्टी। जैसे हम एट्टी फाइव पे पहुँच जाते, मतलब मिड में पहुँच जाते, तो ये आगे चला जाता नाइन्टी में, ये क्या हो जाता है? नियरेस्ट नाइन्टी हो जाता है। एट्टी फोर तक हम होंगे तो एट्टी, और जैसे हम मिड पॉइंट पे पहुँचे, जैसे यहाँ एट्टी फाइव मिड पॉइंट है, हमारा आगे चला जाएगा नाइन्टी। भाई अब एट्टी थ्री, भाई ये तो एट्टी हो जाएगा, हमने कहा एट्टी फोर तक भी होता अगर तो ये एट्टी हो जाता। अब यहाँ देखो फिफ्टी सिक्स है जैसे, अब आप समझो भाई फिफ्टी सिक्स कहाँ आएगा? फिफ्टी और सिक्सटी के बीच आएगा। इसका बिल्कुल मिड पॉइंट अगर हम लेंगे तो फिफ्टी फाइव है, तो फिफ्टी सिक्स तो यहाँ पे है, अगर ये फिफ्टी फाइव भी होता तभी सिक्सटी हो जाता, लेकिन फिफ्टी सिक्स इससे आगे तो ये क्या हो जाएगा भाई? सिक्सटी हो जाएगा। इसका नियरेस्ट क्या हो जाएगा? सिक्सटी आ जाएगा। इसमें राउंड ऑफ क्या लिखेंगे हम, इसको सिक्सटी लिखेंगे। ओके, ऐसे थ्री हंड्रेड नाइन्टी फोर, भाई हमें नियरेस्ट टेन देखना, थ्री हंड्रेड से हमें कोई मतलब नहीं, हमें नाइन्टी फोर को देखना। अब नाइन्टी फोर आपका देखो, नाइन्टी फोर हमारा नाइन्टी और हंड्रेड के बीच में, इसका मिड हमारा पड़ जाता है नाइन्टी फाइव। भाई नाइन्टी फोर तक मिड से पहले तक है तो ये हमारा नाइन्टी आ जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा थ्री हंड्रेड नाइन्टी। आपको ध्यान रखना कि बीच जो हमारा सेंटर पड़ा है जैसे नाइन्टी फाइव, जैसे हम नाइन्टी फाइव सेंटर में पहुँचेंगे आगे चला जाएगा, और सेंटर से पहले नाइन्टी फोर भी है तो ये पीछे आ जाएगा नाइन्टी तक। ओके, एट हंड्रेड सेवेंटी वन, भाई हंड्रेड से हमें मतलब नहीं, हमें नियरेस्ट टेन देखना, तो टेन तो हमारी है सेवेंटी वन, भाई तो सिंपल है सेवेंटी वन तो सेवेंटी हो जाएगा। ओके, वन थाउजेंड ट्वेंटी नाइन, तो वन थाउजेंड हमें ट्वेंटी नाइन देखना, भाई ट्वेंटी नाइन तो बिल्कुल थर्टी के नियरेस्ट है। Okay, three thousand five hundred twenty nine, तो भाई three thousand five hundred twenty nine तो थर्टी के नियरेस्ट है। अब एट, भाई थर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, अब एट देखना भाई एट है टेन के नियरेस्ट, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे टेन हो जाएगा। ओके।